हाय व्यूअर्स, मैं इस वीडियो में आपको इस आलू को यूज करके एड़ी की दर्द यानी heel spur pain को घर में बैठे हुए तुरंत कैसा ठीक करना है मैं आपको बताने वाला हूं। इस वीडियो के बारे में आप जानने से पहले मेरी इस चैनल को आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मेरी नया वीडियो अपडेट पाने के लिए। तो देखिए, आपको कभी भी एड़ी की दर्द हो जाता है तो उसी वक्त आप क्या करना है कि इस एक आलू को लेनी है और इसके साथ आपको लेनी है ये सेंधा नमक। इसे इंग्लिश में रॉक साल्ट बोलता है। अगर आपको इस सेंधा नमक अवेलेबल नहीं है तो आप सादा नमक यानी समुद्र लवण भी ले सकता है, ठीक है। अभी इसे कैसा बनाना है और कैसा लगाना है ये सब मैं आपको बताने वाला हूँ, तो आप पूरा एंड तक देखने से आपको अच्छा सा जानकारी मिलने वाली है। तो देखिए, मैं इस आलू को ऐसा कट किया है, तो आप भी अगर कभी भी आपको ये एड़ी की दर्द हो जाता है तो उसी वक्त आप क्या करना है कि आधा आलू को लेकर इस आलू को और थोड़ा-थोड़ा छोटा टुकड़ा करके इसे पेस्ट बनानी पड़ती है। देखिए मैं कैसा बना रहा हूं। ये आलू को ऐसी कच्चा आलू लेनी है, ठीक है, इसे उबलना नहीं है, ठीक है, ऐसी डायरेक्ट कच्चा आलू को लेनी है, ठीक है। देखिए कच्चा आलू को लेकर इसे बनानी है, ठीक है। आधा आलू को लेकर पहले इसे अच्छा सा कूट पीस करके इसका पेस्ट बनानी है। देखिए मैं कैसा बना रहा हूं। इसका अंदर से जो पानी निकलता है, पानी भी इसमें ही रहनी है, ठीक है, वो भी दिखाएगा मैं। देखिए, देखिए ऐसा कूट पीस करके पेस्ट बनानी है। इसके बाद आप क्या करना है कि इसमें थोड़ा सा सेंधा नमक को भी डालनी है, ठीक है। आपको अगर सेंधा नमक अवेलेबल नहीं है तो आप साधारण, साधारण नमक भी ले सकता है। देखिए आप थोड़ा टाइम लेकर और अच्छा पेस्ट बना लीजिए। अभी देखिए ये लगाने वाली पेस्ट अभी तैयार है। इसमें से पानी बाहर निकलती है, देखिए, ठीक है। आप इस पानी को बाहर नहीं फेंकनी है, इसे ऐसी लगानी है, पानी के साथ ही इस पेस्ट को एड़ी का ऊपर लगानी है। देखिए ऐसा लेकर आप क्या करना है कि आपको एग्जाम्पल बताएगा। ये एडी समझ लीजिए। तो आप क्या करना है कि ऐसा एडी का ऊपर अच्छा सा ऐसा लगाकर एक कपड़े बांधनी है, ठीक है। एक अच्छा सा कपड़ा लेकर ऐसा अच्छा सा एडी को अच्छा सा बांध लीजिए, ठीक है। ऐसा बांधकर देख लीजिए आप 15-20 मिनट में ही आपको इस एडी का दर्द से आराम मिलने वाली है। ये एडी का दर्द तुरंत ठीक होने वाली है, ठीक है। आपको कभी भी ऐसा एडी की दर्द लगता है तो आपको मैं जैसा बताया आप ऐसा बनाकर रख लीजिए, यानी ये पेस्ट को लगा लीजिए एडी का ऊपर। ये आलू एड़ी के दर्द में अच्छा काम करने वाली है और इस आलू को यूज़ करके और बहुत बीमारियों को भी ठीक कर सकता है। और इस आलू को लेने से क्या-क्या लाभ मिलता है वो भी मैं एक एक वीडियो बनाकर आपको बताने वाला हूँ। मेरी इस चैनल को आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मेरी नया वीडियो अपडेट पाने के लिए। आपको इस वीडियो अच्छा लगे तो इसको शेयर कीजिए। इस वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।